नमस्कार, मैं सल्प निर्टिकुमारी, प्राध्यापिका अर्थ सास्तर, सिक्षा विफाद हर्याना, आज के इस एजुसेट e-Learning प्रोग्राम में आप सभी का वेलकम करती हूँ, प्राए बच्चो हमारा आज का मुख्य में सरहेगा वीजेशी वीलिमाल वाजर, फोर्ण एक्स्चेंज मार्केट, और आज के इस मेक्षान का मुख्य में सरहेगा वीजेशी विपीनिमाल वाजर का अर्थ वैष इसके कारियह, अर्थाद, meaning and functions of foreign exchange market, operations of foreign exchange market, विगेशी विनिमे बाचार की कार्ये, पर्दती, sport and forward market, हाचिर बचार वे वाइदा बचार क्या है, recent exchange rate issues, वर्तमान, विनिमे दर्खे, मुदे में समस्चाई, डांटी, प्लोईटी, कंदी, तर्ण सीलता क्या है, इन सबसे आप विद्यार्थियों को आवगत करना, प्याले बच्चों, सबसे पहले विदेशी विनिमे बाजार क्या है, विदेशी विनिमे बाजार वैसा ही बाजार होता है, जैसे वस्तू बाजार होता है, जिस परकार हम वस्तू बाजार में वस्तू को खरीदते हैं और बेचते हैं, ठीक उसी परकार से विदेसी विनिम्य वाजार में भी विदेसी क्रंसीों को खरीदा और बेचा जाता है। का व्यापार का केंदर बन जाता है विदेशी विद्वने में बाजार में मुद्रा के करेता इसे खरिवते हैं और मुद्रा के विक्रेता इसे बेचते हैं प्यारे बैचों जब एक देश का व्यापारी दूसरे देश के व्यापारी के साथ व्यापार करता है तो उसे विदेशी विद्वने में बाजार विदेशी विनिमर बाजार बहुत से कारिय करता है जो की निमलिकित हैं जैसे सलसे पहना कारिय है हस्तांत्रम कारिय है ट्रांसफर फंक्संस विदेशी विनिमर बाजार पर्चेजिंग पावर को हस्तांत्रिक करता है या purchasing power का transfer करता है जैसे एक देश के व्यापाई को दूसरे देश के व्यापाई के साथ व्यापार करने के लिए विदेशी मुद्रा की जरूर्थ पढ़ती है तो वो कहां से प्राप्त होती है वो वस्तमें आयात करने के लिए जो purchasing power है या जो विदेशी currency है उसकी जरूर्थ वो कहां से प्राप्त होगी वो प्राप्त होगी हमें विदेशी विदे में बाजावार से साथ कारिये या credit functions जिस परकार से देश में व्यापार करने के लिए देश के व्यापारियों को साख की जरूर्थ होती है उधार की जरूर्थ होती है रण की जरूर्थ होती है या ल कि ज़रूर्द मैसुस होती है विदेशों में व्यापार करने के लिए विदेशी क्रंशी उधार हों देगा या साख कौन उपलंद कराएगा विदेशी क्रंशी की वो उपलंद कराता है विदेशी में बाचार इसी परकार से तीसरा जो कारिय है वो है जोखिम से बचाओ या पूरो उपाई कारिय है है हैजिंग फंक्सन्स प्हारे बच्चों जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि आज कर दुनिया के तक्रीमन सभी देशों में नम्मे विनिमे दर पर नाली पाई जा देटन उतार चढ़ाओ होते रहते हैं तो कि नम्मे विनिमे दर का जो निर्धारण है वह है विदेशी मुद्रा की मांग वह विदेशी मुद्रा की पूरती के दवारा निर्धारण या निर्धारण की जाती है जैसे कि हम यह एका जित्र में दिखा लें कि नम्मे विनिम कर दार का मिर्धारन कैसे होता है यह हैं टेमांड पोर करेंशी और को आज़ी सप्लाइब ओफ करेंशी और यहां पर एक फिलिम्टीम है और यह है रेट यह रेट तो प्याले बचुर्ण हमने देखा मांग और पूर्ति की सक्तियां जहां आएक दूसरे को काठती है वहां प अब ही हमने बताया कि जो विदेशी विने में बाजार है वो हैजिन का कार्ये करता है सुरक्षात्मक उपाय अपना करके यानकी पूरो उपाय करता है जो खिम से बचाओ का कार्ये करता है जैसा कि आपको बता है कि विदेशी विने में दर में होने वाले उतार चड़ाओ का जोख्यूं से बचाओं कैसे करता है इसके लिए वह हजिर बजार या वाइदा बजार का परवंद करता है बच्चों विदेशी वीनिमे की मांग वैपूर्ती पहले से तर्व पर करता है चाहे उसका ग्रेव ग्रेव बहुश्य में किसी भी अवदी में किया जाए इस परकार से जोख्यूं से वल्साओ का पारिय या पूरा उपवाई कारिय या हैजिंग पारिय है वह कौन करता है वीदेशी वीनिमे बजार इसके बाद अब हम आपको कराएंगे कि विदेशी विनिमे बाचार की कारिय पदती Operations of Foreign Exchange Market या विदेशी विनिमे बाचार की कारिय पदती विदेशी विनिमे बाचार लेन देन के समय की द्रस्टी से या तो हाजी बाचार या वाइदा बाचार के रूप में कारिय करता है हाजी बाचार क्या होता है या हाजी बाचार या स्पोर्ट मार्केट से क्या भी पदाए है हाजिर बजार वह बजार है जिसमें विदेशी विनिमे का चाम क्रेल विक्रे किया जाता है हाजिर बजार की विशेश्ताइं निमलिकित है हाजिर बजार दैनिक प्रकर्प्ति वाला कुता है हाजिर बजार में विनिमेदर को तत्कालिक विनिमेदर कहा जाता है या sport exchange rate कहा जाता है Next है वाइदा बजार या forward market क्या है वाइदा बजार वहे बजार है जिसमें भविश्य में किसी तिथी पर पूरे होने वाली लेंदेन का कारोबार होता है ऐसे लेंदेन के परफत्रों पर हस्ताक्सर तो आज किये जाते हैं लेकिन यह लेंदेन भविश्य में किसी दिन पूरा होता है वाइदा बजार की मिशिस्पाई यह बजार के वल भविश्य से सब्बंदित होता है वर्तमानवी या हाजिर बजार से यानिकि जिसमें चानलों करेंदेन से इसका कोई संब्द नहीं होता है दूसरी इसेस्ता है यह बविश्य की वीनिवेदर को परिभावशित करता है बविश्य में लेन देन का कारोबार क्यों किया जाता है अब सवाल यह उठता है कि भी हम लेन देन का जो कारोबार है वो बविश्य में क्यों करते हैं क्या कारण है तो सबसे पहला कारण है वीनिवेदर में किसी परतिकूल परिवरतन की जो खिम से बचने के लिए प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको विदित है, आजकल दुनिया के प्रक्रिवन सभी देश नम्बे विदे मदर पर्णाली को अपना रही है, और नम्बे विदे मदर पर्णाली का दिन धारण वहां पर होता है, जहां पर विदेशी मुद्रा की मान और विदेशी मुद्रा जोब और मांग और पूर्ती की सक्तियां एक दूस्रे को काटते हैं वहाँ पर विदेशी विन्य मेज़र का या फोरैंड एक्षेजरेट का दितार होता है तो नम्य विन्य मेज़र की वजह से किसी परतिकूल परिवर्तन की जोखियों से वचने के लिए भुषय में पावर क और सक्ट्टय का लाग उठाने के लिए भूंत सारे व्यापारी या भूंत सारे निवेसक कई जो इसक्र होते है वह विदेशी मुत्रा में निवेश करते हैं सक्टा वुदेश्य यहacyicer प्रोफिट कमाने के लिए तो इसलिए वो फोश्य में जो कारुबार उसकोपसंद करते हैं इसलिए फोश्य में कारुबार किया डालता है यहारे बूच्चु इसी के साथ हाजिर वचार के साथान मैं हाजिर विणिमेंत दर, हाजिर विनिवे दर वहे दर है जो हाजिर बजार में पाई जाती है देखो बजार में जो उस समय परचलित होती है जब लेन देनी किया जाता है जब हाजिर सोदों का लेन देनी किया जाता है वहे हाजिर विनिवे दर कहलाती है अंतरास्टे मुध्रा वाजार में इसका सम्मन हाजीर सोदों से होता है नेक्स है वाइदार विनीमे दर, जैसे हाजीर विनीमे दर है इसी परकावसे वाइदा विनीमे दर वाइदा विनिमेदर का सम्मद वाइदा बजार से होता है देको जिसमें वहिसे में पूरा होने वाला लेट देन का कालोबार होता है वहाँ पर वाइदा विनिमेदर पजलत होती है यह एक परकार की अनुबंदित एक्सेंज रेट यानि की अनुबंदित विनिमेदर होती है contracted foreign exchange rate इसे कहा जाता है तो वाईदा विनी मेदर और हाजे विनी मेदर भी कलियर हो जा है कि हाजे विनी मेदर का समद हाजे बजार से और वाईदा विनी मेदर का समद वाईजा बजार से होता है पहरे बच्चों इसी के साथ साथ जो विनी मेदर है जो foreign exchange rate है वर्तमान में, वर्तमान में जो विनिमेदर हैं, उनसे संपनित कुछ मुद्दी है, कुछ समस्चाएं हैं, अब हम उन्ही मुद्दों और उन्ही समस्चाओं पर विचार करेंगे. वर्तमान में जो विनिमेदर के मुद्दे वे समस्चाएं, रेसेंट एक्स्चेंज रेट इशुच, अंत्रास्त्रिय मुद्रा वाजार में, नम्मे में जो विनिमेदर प्रणाली के तरफ लोगों का जुकाओं या तेसों का जुकाओं अब सबस्ट रोब से परकट हो रहा ह वेश्रिकर्ण की जागर्ती आने के बाद नम्मे विने मेदर पर्णावी ने सिथिर विने मेदर पर्णावी का स्थाम ले लिया है या दुनिया के तक्रिमन सभी देश सिथिर विने मेदर को छोड़ करके नम्मे विने मेदर को अपना रही है यह auto adjustment mechanism पर आधारित है क्योंकि जो नम्मे विले में दरप्रणाली है माग और पूर्ती की सब्तियों की अंतर पिरिया पर आधारित है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वे यह auto adjustment mechanism पर आधारित है तो सरकार के पास कोई मुद्दाई नहीं है कोई समश्यारी नहीं है है और वो समश्या क्या है कि विदेशी विली मेंदर की परिवर्तन से लिता विदेशी विली मेंदर में लगातार परिवर्तन आते रहते हैं जिससे देश का विकास हतोत साहित होटा है क्योंकि किसी विदेश का जो आर्थिक विकास है वो FDI पर निर्भर करता है Foreign Direct Investment और FDI जो Foreign Direct Investment है वो किस पर निर्भर करती है विदेशी विनी में की सिथिर्टा पर निर्भर करती है FDI की सिथिर्टा विदेशी विनी में दर की सिथिर्टा पर निर्भर करती है और उपकर विदेशी विनी में दर परिवर्टन सेल हो जाती है, लगातार परिवर्टिती होती रहती है, तो देश का जो विकास है, जो गहेलों विकास है, वो लगवग एनिशित सा हो जाता है. तो क्या कारण है, जो विदेशी विनी में दर है, वो परिवर्टन सेल क्यों हो जाती है, उसके क्या कारण है, अर्थात विदेशी विनी में दर की परिवर्टन सेल क्या कारण है, तो यहां पर कारण मताई है, पहला कारण है अंतरास्टिय वितिय वाजारों का विकास, जो इ सवस्थाइब या अंतराश्टेवितिय बाजारों का विश्मेकारी निकास हुआ है इसके फलसरुप क्या हुआ कि मुद्रा के हस्तांदर में बहुत अधिक विर्दी हुई है और क्रेंशों की मांग और पूर्टी पर काफी दबाव पड़ा है और जब क्रेंशों की मांग औ की एक सबसे बड़ा कारण है कि अंतराश्टेवितिय बाजारों का विकास दूसरा कारण है सुचना प्रोधोगी की का विकास Information Technology IT Companies का धरले से विकास हुआ है और इसके वज़े से क्या होता है कि पहले जो काम होता था IT के Information Technology के आने जे पहले Manually काम होता था और जो कोशों का हस्तातर्न होता था वो उसमें समय लग जाता था लेकिन आज के समय पे जो कोशों का जो हस्तातर्न है केवर एक बटन दबाने मातर से हो जाता है और जो कोशों का हस्तातर्न स्पीड से होगा तो मुद्रा की मांग और पूती में भी परिवर्तन आएगा उनमें दबाव बनेगा और जिससे विदिसी मिली में दर परिवर्त सतन सीध हो जाती है तेस्ला कारव है बढ़ती सटा किरिया आए बढ़ती सटा करिया है और जाध यृ झी वैजे जाये जैसे ही नमे मेले मेलों अ विडेश ची मुदा और लिए करते हैं वा लेंग देर उदेशे के लिए मांग करते हैं बलकि सकता उदेशियों के लिए मांग करते हैं और अपने पोर्ट फोलीओ को उसको परिवर्तित करते रहते हैं तो इस वजह से भी जो सकता मनोवर्ति के कारवी विदेशी विनी दरों में परिवर्तन का होना में सिच्था हो गया है नेक्स्ट है रहेलू व्याज दर्मों में या मोधिक नितियों में तेज गति से बदलाओ मोधिक निति जो की मुद्रा की पूर्टी और व्याज की दर से संब्धित होती है उसमें बदलाओ व्यापार चक्रों की कारव जो व्यापार चक्र होती हैं जैसे कि हमने पहले विडियों में बताया था कि व्यापार चक्र कभी मंदी कभी तेजी व्यापार चक्र जो आते हैं तो उसमें कभी मंदी की स्थिति कभी तेजी की स्थिति कभी अभावी मांग तो कभी अधी मांग की स्थिति बने रहती है और अभावी मांग और अधी मांग को दूर करने के लिए सरकार मोद्रिक निती को अपनाती है मोद्रिक निती के जो उपाई है उनको अपना जाता है और मोद्रिक निती अभावी मांगती स्थिती में जब अभावी मांग होती है तो उससे में सस्ती मोद्रिक निती अपनाई जाती है सस्ती मोद्रिक निती का आर्थ है कि लोग ज्यादा वुद्राकी मांग करेंगे और ज्यादा खर्च करेंगे यानकि ब्याज की दर कम अपनाई जाती है और जब याज की दर को कम कर दिया जाता है तो जो एनराई हैं विदेशों जो विदेशी यानकी फोर्नर है एक और नियून रजिडेंट ओफ एडिया वो घ्रेल्व बैंकों में यानकि देशी बैंकों में अपने पैसी को रखना पसंद नहीं करते हैं जिससे विदेशी मुद्रा की पूर्ती के जो भंडार है वो कम हो जाते हैं और जिसस करते हैं, यह भी एक कारण या भशाज अडर में करना है यह अ सिलता के कारण और अब हम बात करेंगे दर्ठी प्लूर्टी यह परबंदित तर्ण प्रिप्राद आलि जिसका निर्धन सरकार के नवारा किया जाता है । और जिसका निर्धारन मांग और पूर्ती की सपतियों की द्वारा क्या जाता है घनी में नम्मे मदर पर्णाली को जहाती है अब परबंदित तरह सीज़ता क्या है नम्मे में बदर पर्णाली में और अधी नियमों को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा चेंज कुछ और अधी नियमों को ध्यान में ना रख करके किसी देश का केंदरी में केवल अपने देश के हितों को ध्यान में रखता है और दूसरे देशों के हितों को ध्यान में ना रख करके अगर बिनी मदर में परिवर्दन करता है तो वो गंदी तर्ण सेता कहला दी है या डर्टी डर्टी फ्लोईटिंग अर्थाथ नियमों और अधी नियमों को ताप पर रखते हुए केवल अपने हित्व की रक्षा करने के लिए केवल अपना हित्व का जो मुदेश से हैं वो पुरा करने के लिए अपने स्वार्थ के लिए नियमों और अधी नियमों का जो पालन नहीं करते हैं और विनिमेदर में परिवतन कर लेते हैं उसको गोते हैं डांटिक फ्लोटिंग गंदी तारण सेलता अब यहां बढ़ देखो केंद्रिय बैंक अंतरास्त्री विनिमेद वाजार में अस्तक से परभंद करते हैं कि वो कैसे परभंद करते हैं कि विदेशी जो मुद्रा है उसका प्रय और विक्रय करते हैं ताकि उसकी मुद्रा की जो पूर्ती है और उसकी जो माग है उसको परभंद करते हैं परंतों कोई भी अंद्रास्तिय समझोंता इसका समर्थन नहीं करता है यानि कि जो अंद्रास् तो वह होती है परबंदित तरण सिल्ता लेकिन जब उस सीमा का ध्यान ना रख करके नियमों और अधिनियमों को ध्यान ना रख करके अगर कोई अपने हित के लिए इसका प्रयोंग करता है तो डर्टी-फ्लोटी कहाती है तो यह थी गंदी तरण सिल्ता अब हम बात करेंगे परभावी विनिमेदर क्या है परभावी विनिमेदर एफ्यक्टिव एक्सचेंज रेट क्या है परभावी विनिमेदर एफ्यक्टिव एक्सचेंज रेट परभावी विनिमेदर हाजे बजार में विनिमेदर की माप है विनिमेदर का माप है हाजे बजार में विनिमेदर क दो माव है पहला है परभावी विनिमेदर और दूसरा है क्रेय सब्सक्राइब परभावी विनिमेदर एक्सचेंज रेट परभावी विनिमेदर की करना जो की जाती है क्या कारण है तो परभावी विनिमेदर की करना इसलिए की जाती है क्योंकि एक ही समय में, किसी एक करंशी की विनी मैंदर में, कुछ अन्य करंशी की तुलना में व्रिधी हो सकती है, और कुछ अन्य करंशी की तुलना में कमी भी हो सकती है, इसलिए परभावी विनी मैंदर की दर्ना की जाती है, परभावी विनिमे दर, एक करंशी की अंतरास्त्रिय मुझा पाचार में अन्य करंशियों के संबन में शक्ति का माप है, परभावी विनिमे दर के दो रूप है, पहला है मोद्रिक परभावी विनिमे दर, मोद्रिक परभावी विनिमे दर, जिसमें एक करंशी की अन्य करंशियों के संबन में उस्तन सक्ति को मापते समय कीमत इस्तर में होने वाले परिवक्तों पर ध्यान नहीं दिया जाता है, अर्थात जो मोद्रिक परभावी विनिमे दर है, नोमीदल एफेक्टिव एक्षेंज रेट, इसमें एक करंशी की अन्य करंशियों के संबन में उस्तन सक्ति को मापते समय है, और जो कीमत स्तर में जो परिवर्तन होता है, उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है, सेकिन है वास्तिक परभावी विनिमे दर, रियन एफेक्टिव एक्षेंज रेट, वास्तिक परभावी विनिमे दर क्या है, वास्तिक परभावी विनिमे दर वहे दर है, जिसमें संसार के विभिन देशों के केमत इस्तरों में होने वाले परिवर्तनों को ध्यान में रखा जाता है अर्थात जो कीमत स्तर में जो परिवर्दन होता है उनको ध्यान में रखा जाता है यह वास्त्रिक परभावी वीनी में जाए नेक्स्ट है जो हाजिर बजार में वीनी मेंदर का माप है वो है क्रेर शक्ती समता पर्चेजिंग पावर पेरेटिक पी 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 पल पी पर्चेजिंग पावर पेरेटिक क्या है क्रेशक्ती समता वीभीन देशों में वीनी मेंदर का मिर्धार्ण उन देशों की मुद्रां की क्रेशक्ती के अनुपात दवारा होता है अर्थार क्रेशक्ति संदा से अभितार है कि विविन देशों में विनिमेदर का निरधारण उन देशों की मुद्राओं की क्रेशक्ति के अनुपात दवारा होता है इसका अभी प्राणी है दो देशों के बीच विनी में दर उन देशों के कीमत स्त्रों के अनुपात के बराबर होती है जैसा ही इसका सुत्र विकार दिया है सुत्र है R equal to P of A only P of B R है exchange rate यानि की विनी में दर और P of A है A देश में कीमत स्त्र और P of B है B देश में कीमत स्त्र तो इसको हमें कुधार्णी की दवार की शायता से कलियर करेंगे माल लेजिए भारत में एक किलो सेव की जो कीमत है वो 70 रुपे है और अमेरिका में एक डूलर तब 70 रुपे की क्रे सकती एक डूलर के बराबर होगी और तब विनी में दर होगी रुपीज 70 एकोल टू वन डूलर अभी हमने बताया कि यदि भारत में एक किलो सेव की जीमत रुपीज 70 है भारत में 70 रुपीज की एक किलो सेव आते हैं और अमेरिका में जो एक किलो जो सेव है वो एक डूलर का आता है एक डूलर एक डूलर में एक किलो सेव आ जाते है और भारत में 70 रुपे में एक किलो सेव आते हैं तो इसका क्या मतलब है कि 70 रुपे की जो क्रह सकती है जो पर्चेजिंग पाउर है वो किसके बराबन हो एक डूलर के यानकी 70 रुपेज इकोल टू वन डूलर यह विदिमेद dur खुंगी, यह विदिमेद तक्या होंगी? रुपे शेमटी फिकल 맡よ दों रों ले है डियर शुटि आज हमने आपको प्राइदा विदेशी विदिमेद बाजार क्या है? विदेशी विदिमेद बाजार की कारिये, इसकी कायी पदती, हजी बजार क्या है, वाइदा बजार और विनिमेदर या पर्तवान में जो विनिमेदर है उसके कुछ मुति, कुछ समच्चाइन, उन समच्चाऊं का क्या कारण था और डटी-फ्लोटिंग, डटी-फ्लोटिंग क्या होती है और इसके साथ साथ हाजे बजार में विनी मेदर के माप जोकी परभावी विनी मेदर और प्रयाशक्ती समता परभावी विनी मेदर के वी दोरूप हमने बताए मुद्री परभावी विनी मेदर और वास्तिर परभावी विनी मेदर Dear students, मैं उम्मीड करती हूँ कि आप सभी बच्चों को ये द्याख्यान अच्छे से कलियर हुआ होगा और इसी के साथ मैं आपने इस लेक्चर को विराम देती हूँ और आप लोगें से विदा देती हूँ धन्यवाद